हेलो एस्पायरेंट्स, एस्पायरेंट्स आज का हमारा टॉपिक है expanding Information Technology. Information Technology के मुतल्लिक हम सारी चीज़ें देखेंगे कि किस तरह ये कर्स है या किस तरह ब्लेसिंग है और क्या इसकी uh, मतलब कंटूर्स बनेंगे और क्या इसका वे फॉरवर्ड होगा। इस टॉपिक का इस ईयर में बहुत ज़्यादा स्कोप है। uh, ये आ सकता है आपके ESSAY में या किसी भी जगह पे ज़रूर हिट होगा, क्योंकि चैट जीपीटी लॉन्च हो गई है, उसका चौथा वर्जन चल रहा है और पूरी दुनिया जो है ऑटोमेशन की तरफ जा रही है, Artificial Intelligence बहुत ज़्यादा पीक पे चली गई है। तो Information Technology पे आपके कोई भी ESSAY या कोई भी क्वेश्चन आ सकता है। आज हम इसको डिटेल में करेंगे। काफ़ी सारे बुक्स के रेफरेंसेस मैंने कहाँ यहाँ पे इंसर्ट किए हैं। कर्स में कोई बारह पंद्रह पॉइंट लिखे हैं, ब्लेसिंग में भी बारह पंद्रह पॉइंट लिखे हैं, ताकि जो हमारे सारे एस्पायरेंट्स हैं वो डाइवर्सिफाइड हो जाएं, कुछ मतलब कोई और चीज़ें पिक करें, कोई कुछ और और कोई पिक करें, जो भी जिसको अच्छे लगे चीज़ें। तो ओवरऑल हम इस टॉपिक को बहुत ज़्यादा कॉम्प्रिहेंसिव अंदाज में देखने वाले हैं। तो शुरू करते हैं आज। तो सबसे पहले हम देख रहे हैं कि नेगेटिव इम्पैक्ट्स क्या हैं Information Technology के, फिर हम पॉजिटिव पे आएंगे। सबसे पहले जो नेगेटिव इम्पैक्ट है वो हमारे पास है डिजिटल वारफेयर। डिजिटल वारफेयर आपका हैकिंग के ज़रिए हो सकता है, आपका डिसइंफॉर्मेशन या मिस इन्फॉर्मेशन के ज़रिए होता है, हो सकता है। साइबर अटैक्स जो आजकल हो रहे हैं, इससे आपका डिजिटल वारफेयर हो सकता है। इसका मतलब है कि पहले जो लड़ाइयाँ होती थीं वो आपकी होती थी मैं फेस टू फेस, आपकी जो है एक एक मैदान में आप टाइम देते थे। अब उस तरह की गेम नहीं रही। अब गेम चल रही है आपकी हाइब्रिड वारफेयर। हाइब्रिड वारफेयर में आपको पता है कि दस पंद्रह चीज़ें जो है वो इकट्ठी करके एक वारफेयर लड़ी जाती है, जिसमें इकोनॉमी का भी यूज़ होता है, पॉलिटिक्स का भी, प्रोपेगेंडे का भी, और उसके अलावा आपके मतलब जो भी चीज़ें हैं, इन्वायरमेंटल आप किसी पे बैकलैश लिखें, तो सारी चीज़ें मिला के हाइब्रिड वारफेयर होता है। तो इस हाइब्रिड वारफेयर में आजकल का सबसे बेहतरीन टूल है डिजिटल वारफेयर। दूसरे मुल्क जो आपके एंटी हैं, जो आपके साथ बेलिजरेंट है, वो कोशिश यही करते हैं कि आपके सोशल मीडिया के ज़रूर आपके जो अवाम है उसको डिस्ट्रैक्ट किया जाए, उसको मिसलीड किया जाए और गलत इन्फॉर्मेशन फैला के जो है उनको आपस में ही इतना उलझाया जाए कि वो उससे बाहर अपनी प्रोडक्टिविटी के बारे में सोच ही ना सकें। तो डिजिटल वारफेयर में आपके पास देखें कि जितनी भी आजकल की टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन है वो खुद जो है कंटेंट क्रिएटर बने हुए, वो सोशल मीडिया पे अपना कंटेंट प्रोड्यूस करते हैं, जिससे वो दुनिया में खुद ही लड़ाइयाँ करवा रहे हैं। ओके, युवाल नोआ हरारी इस चीज़ को रिकग्नाइज़ कहते हैं करते हैं कहते हैं कि इसका भले फ़ायदा है, but is it is also going to be the source of many conflicts and abuses. तो Information Technology का फ़ायदा है, यही जो है फ्यूचर का फ्यूल है, पर इसके जो है वो कन्फ्लिक्ट्स और अब्यूज़ेस हैं इसके। आगे चलते हैं।
Helping tool of criminals, same वही बात है, ई टेररिज्म तकरीबन शुरू हो गई है चीज़ें। टेररिस्ट जो है अब वो मतलब वन ऑन वन नहीं लड़ते, अब वो भी साइबर अटैक्स करते हैं, वो भी आपके जो है डेटा चुराते हैं। अब जो पैसा है वो डायरेक्ट रॉबरी के थ्रू नहीं चुराया जा रहा, अब वो बैंकों में जो है वो ऑनलाइन ट्रांजेक्शन के थ्रू जो है वो चुराया जा रहा है। तो जितनी भी क्रिमिनल टैक्टिक्स हैं वो तकरीबन आपकी शिफ्ट हो चुकी हैं डिजिटल में। इस पर भी हमारे पास एक कोटेशन है, कहते हैं the dark side of technology is that it can easily become a weapon weapon to diminish humanity. अच्छा, कैसे हो सकती है आपको यहाँ पे मैं ह्यूमैनिटी कैसे जो है वो एक सर्वाइवल थ्रेट में है आपकी Information Technology से, वो मैं आपको बताना चाहूँगा। अक्सर आपने मूवीज़ देखी होंगी हॉलीवुड की, बॉलीवुड की, जिसमें ये दिखाते हैं कि कि जो है एक लॉन्चर पे आपने मिसाइल सेट किया हुआ है एक बंदे ने, ठीक है, उस लॉन्चर का जो कोड है वो कोड कोई भी बंदा हैक कर लेता है और जैसे ही वो कोड एंटर करता है तो वन मिनट में कहीं भी मिसाइल जो है वो फायर हो सकता है। तो इस तरह का जो हमारे पास न्यूक्लियर वेपन्स हैं वो सारी की सारी जो है इंफॉर्मेशन बेस्ड टेक्नोलॉजी पे डिपेंड कर रही हैं आजकल। तो अगर किसी को है एक्सेस मिल जाती है उस जो है डिवाइस की, तो वो मिनट में जो है वो हैकिंग करके वो आपके जो है किसी भी मिसाइल को वो एक्सेस कर सकता है, वो उसको उड़ा सकता है, ठीक है। तो इस तरह से एक वार इनिशिएट हो सकती है। अगर आपको पता है आजकल के ज़माने में एक वार इनिशिएट हो, मतलब एक बंदे ने एक न्यूक्लियर अटैक किया किसी भी कंट्री पे, तो दुनिया उसके रिएक्शन में कोई और कंट्री चलाएगा, उसके रिएक्शन में कोई और कंट्री चलाएगा, क्योंकि हमारे पास बहुत ज़्यादा एक सीक्रेट एग्रीमेंट्स हुए हुए हैं या सामने एग्रीमेंट्स हुए हुए हैं जो आपके जो है वार पैक्ट में हिस्सा देते हैं। बहरहाल ये क्रिमिनल्स का एक टूल है। उसके बाद है जी तीसरा नेगेटिव इम्पैक्ट है Information Technology का, जॉब डिस्प्लेसमेंट। चैट जीपीटी आने के बाद आप ये अंदाज़ा रखें कि हर तकरीबन जितने भी ऑनलाइन चीज़ें थी उनकी जितनी भी जॉब्स आती थी वो तकरीबन अब ख़त्म हो गई हैं। अब डेटा एंट्री ऑपरेटर नहीं चाहिए आपको, अब आपको जो है मतलब काफ़ी चीज़ें, काफ़ी जॉब्स जो हैं वो ख़त्म हो गई हैं। तो ये मज़ीद जो है आपकी इनइक्वालिटी, सोशल अनरेस्ट फैला सकता है, आपकी जॉब्स बैठे बैठे जा सकती हैं। तो इस तरह से मतलब ओवरऑल Information Technology का एक कर्स हो सकता है। नंबर चौथा है हमारे पास डिजिटल डिवाइड। डिजिटल डिवाइड इस चीज़ को कहा जाता है कि सारे बंदे आजकल दुनिया के डिजिटल टेक्नोलॉजी यूज़ नहीं कर रहे, आधे लोग कर रहे हैं, आधे लोग नहीं कर रहे, ठीक है। जो लोग कर रहे हैं वो एक अलग दुनिया में रह रहे हैं, जो लोग नहीं कर रहे उन वो लोग अलग दुनिया में रह रहे हैं। इन लोगों को जो ये ट्रेडिशनल लोग हैं, जो पुराने लोग हैं, जो पहली जनरेशन के लोग हैं, जो ज़्यादातर डिजिटल जो है वो चीज़ें यूज़ नहीं करते, तो उनको मतलब एक हकारत की नज़रों से देखा जा रहा है, उनको कम समझा जा रहा है, ठीक है। आ, उनके अंदर खुद अपना एक इन्फीरियरिटी कॉम्प्लेक्स है, आ, वो सोचते हैं कि शायद वो इनसे, इन नई जनरेशन से कम है। आप कहीं भी आप जॉब कर रहे हैं अगर, तो आपको अंदाज़ा होगा कि ये जो ओल्ड जनरेशन है इनको ना पीसी चलाना आता है, ना मतलब टेक्नोलॉजी के साथ इंटरफेस ही नहीं होता, इनका कोई भी इंटरेक्शन नहीं होता, तो इस वजह से ये सफ़र करते हैं बहुत ज़्यादा। तो इस डिजिटल डिवाइड में आपके पास बहुत ज़्यादा इनइक्वालिटीज़ बढ़ रही हैं, ठीक है। आधी दुनिया इस तरफ है, आधी दुनिया इस तरफ है, आपस में वो लोग लड़ना शुरू हो जाते हैं कि नई जनरेशन इस तरह तो पुरानी जनरेशन इस तरह। वेल, यहाँ पे हमारे पास एक बुक का रेफरेंस है। बुक का नाम है weapons of mass destruction, how big data increases inequality and threatens democracy. ये कैथी ओनेल ने लिखी है। कैथी ओनेल जो है वो कहते हैं कि एल्गोरिथम्स के ज़रिए और डेटा के ज़रिए जो बिग डेटा कंपनीज़ हैं वो आपके पास डिस्क्रिमिनेशन फैला रही है, वो आपका सोशल इनइक्वालिटी फैला रही है। सेम तकरीबन चीज़ें हैं। आपके देखें अर्बन एरिया सारा जो है वो आपका डिजिटल पे शिफ्ट हो चुका है, जबकि रूरल जो है वो अभी बेसिक नेसेसिटी से भी सफ़र कर रहे हैं। तो एक एक तरह का अपार्थाइड क्रिएट हो गया है जहाँ पे आधे बंदों को सहूलतें मिल रही हैं, आधे बंदों को नहीं मिल रही। ये एक न्यू अपार्थाइड है जिसको आप डिजिटल अपार्थाइड कह सकते हैं। मूव होते हैं नेक्स्ट पे। अच्छा, सेम हमारे पास है एक और कर्स है हमारे पास Information Technology का पोटेंशियल कि हमारे जो ह्यूमन रिलेशंस हैं उसको डीह्यूमनाइज कर रहे हैं। इसको मैं पहले आपको समझाना चाहूँगा, फिर हम इसके देखेंगे कोटेशन वगैरह। टेक्सास यूनिवर्सिटी आपका क्लेम करती है, टेक्सास यूनिवर्सिटी ने ये आपका जो है टर्मिनोलॉजी दी है कि डीह्यूमनाइजिंग ह्यूमन रिलेशन। वो कहते हैं कि जैसे ही सोशल मीडिया आ गई या आपकी Information Technology आ गई, तो इस Information Technology से क्या हुआ कि आप दूर दराज बैठे हुए लोगों से आप बात कर सकते हैं और आ, मतलब कम्युनिकेशन गैप नहीं आएगा। आप अपने रिश्तेदारों से ह्यूमन रिलेशंस बना सकते हैं, मतलब बैठे दूर बैठे भी आप उनसे कम्युनिकेशन कर सकते हैं। तो वो कहते हैं कि आप इतने डिपेंडेंट हो जाते हैं, टेक्सास यूनिवर्सिटी कहती है आप इतने डिपेंडेंट हो जाते हैं टेक्नोलॉजी पे कि आप घर जाना ही छोड़ देते हैं। अगर आप दूसरे शहर में रह रहे हैं तो शायद पहले टेक्नोलॉजी से पहले आप पंद्रह बीस दिन में घर चक्कर लगाते थे कि पता चले कि क्या हो रहा है। अब जब आपको पता है कि डेली आपकी कॉल पे बात हो रही है या आप जो है किसी भी तरह से कम्युनिकेट कर रहे हैं, तो आप जो है तीन तीन चार चार महीने बाद घर जा रहे हैं। तो ओवरऑल देखा जाए तो ये एक ह्यूमन जो रिलेशन है वो डी ह्यूमनाइज हो रहे हैं, हमारे अंदर से ह्यूमैनिटी ख़त्म हो रही है, क्योंकि क्लिक्स जो हैं मोबाइल मोबाइल पे आप कर रहे हैं, माउस के क्लिक्स कर रहे हैं आप, इमोजीज़ जो हैं वो एक रियल और जेन्युइन एक्सचेंज जो है सारो और लव का, उसको रिप्लेस नहीं कर सकते। जो आपके इमोशंस हैं वो कभी भी ट्रांसफ़र नहीं हो सकते टेक्नोलॉजी के थ्रू। तो आप जो है एक डी ह्यूमनाइज हो रहे हैं, आपके अंदर ह्यूमैनिटी ख़त्म हो रही है, एम्पैथी, आपका कंपैशनेट चीज़ें या आपकी सिंपैथी, ये सारी चीज़ें आपके अंदर ख़त्म हो रही हैं। तो ये टेक्सास यूनिवर्सिटी का क्लेम है। बाकी इसमें मैंने एक कोटेशन ऐड की है, बल्कि ये जो है एक बुक का रेफरेंस है। बुक का नाम है alone together, why we expect more from technology and less from each other. तो शेरी टर्कल इसमें यही कहते हैं कि हम जो है रिलेशनशिप्स को जो है वो एक आइसोलेशन में ले गए हैं, हमारी जो है टेक्नोलॉजी जो है वो कहाँ है?
ओके, हमारी जो टेक्नोलॉजी है वो हमें कनेक्ट नहीं कर रही, वो हमें डिसकनेक्ट कर रही है, वो हमें आइसोलेट कर रही है, लेस एम्पैथेटिक कर रही है। ये रिलेशंस जो है वो बहुत ज़्यादा अफेक्ट हो रहे हैं इस टेक्नोलॉजी से। वो होते हैं सोशल डिसकनेक्शन। अच्छा, हम ये बात आदि कर आए हैं कि आजकल जो है आपकी जो है सोशल डिस्कनेक्शन की वजह से आप वन ऑन वन आपका इंटरेक्शन नहीं होता लोगों के साथ। आप आदि जो लोग हैं वो सोशल मीडिया और घर पे बैठे मोबाइल और लैपटॉप पे ही उनकी जो है टाइम गुजर जाता है, या जॉब पे भी आप जा रहे हैं तो इसी तरह की नेचर का काम है। तो फेस फेस टू फेस आपका इंटरेक्शन जब ख़त्म हो रहा है तो डिप्रेशन, स्ट्रेस, आइसोलेशन, लोनलीनेस, इस तरह की चीज़ें बहुत ज़्यादा बढ़ रही हैं। तो आपका डिस्कनेक्शन, सोशल मीडिया आपको कनेक्ट नहीं कर रहा, सोशल मीडिया आपका डिस्कनेक्ट कर रहा है। ओके, हमारे पास एक और कोटेशन है, the more connected we get the more isolated we become. तो सही बात है, टेक्नोलॉजी ने हमें जो है वो आइसोलेट कर दिया। नेक्स्ट हमारे पास है 1.7 कर्स है हमारे पास Information Technology का, misinformation and fake news. आप जितने भी इंफॉर्मेशन देख रहे हैं इंटरनेट पे, तो तकरीबन जितनी भी है वो सारी की सारी आप नहीं कह सकते कि वो एक ठीक इन्फॉर्मेशन है। उसमें बहुत ज़्यादा प्रोपेगेंडा होता है, फेक न्यूज़ हो सकती है, मिस इन्फॉर्मेशन हो सकती है जो आपको मिसलीड कर सकती है। मतलब आप सपोज़ करें कि सुन्नी शिया की डिबेट पढ़ रहे हैं कहीं पे किसी टॉपिक पे, तो हो सकता है कि वो सारा शिया ने लिखा हो तो शिया के ही बायस्ड हो और उसी के सब पर्सपेक्टिव को सपोर्ट करता हो। तो एक न्यूट्रल जो चीज़ें हैं वो ख़त्म हो रही हैं। तो न्यूट्रल जब चीज़ें ख़त्म हो रही हैं, बायास जो चीज़ें आ रही हैं हमारे इंटरनेट पे, तो ये ओवरऑल मिस इन्फॉर्मेशन फैला रही हैं। आधे लोग इधर जा रहे हैं, आधे लोग उधर जा रहे हैं, आपस में वो इन्फॉर्मेशन की वजह से लड़ रहे हैं। एक्चुअल में उनके उलमा से पूछें तो वो इतनी कोई गंभीर बात नहीं होती। आप सिर्फ जो है मतलब शिया को सर्च करके देखें, ठीक है, तो आपको ऐसी ऐसी इन्फॉर्मेशन मिलेगी कि आप हैरान हो जाएंगे, यार ये इतने गंदे लोग हैं, ठीक है। पर जब आप उनसे रियल टाइम मिलेंगे और उनके उलमा से बात करेंगे तो ऐसी कोई भी बात नहीं होगी, वो कि इतने अगेंस्ट नहीं हैं या सॉरी मतलब अगेंस्ट हैं ही नहीं, मतलब मतलब उनकी चीज़ें एक डिफरेंट नहीं है आपसे, ठीक है। तो ओवरऑल जो है ये आपका जो फेक न्यूज़ है उसी का ये कमाल है कि आप एक दूसरे को एलियनेट करने लगते हैं। देन है हमारे पास हेट स्पीच। हेट स्पीच भी बहुत ज़्यादा कॉमन हो गई है। आप अपने रिलीजन के अगेंस्ट जो है वो हेट स्पीच जो है सोशल मीडिया पे देने लगे हैं या इंटरनेट पे देने लगे हैं। इसको जो है वो फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन कहा जा रहा है, जबकि ये फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन नहीं है, क्योंकि लिबर्टी कभी भी एब्सोल्यूट नहीं होती, लिबर्टी हमेशा लिमिटेड होती है। तो आपने फ्रीडम ऑफ स्पीच को लिमिटेड लिबर्टी के अंदर यूज़ करना है। आपने रिलीजन के अगेंस्ट बात नहीं करनी, आपने एथनिसिटीज़ के अगेंस्ट बात नहीं करनी, आपने किसी मुल्क की सोवरेनिटी के अगेंस्ट बात नहीं करनी। तो ओवरऑल ये चीज़ें हैं। आपको मैं एग्जांपल दूं कि न्यूजीलैंड में जो आपका क्राइस्ट चर्च मसाकर होता है, वहाँ पे आपके 18 मिनट की जो है वीडियो पोस्ट होती है फेसबुक पे, जो वीडियो चार पाँच दिन तक डिलीट ही नहीं की जाती। वो मुसलमानों में दिखाया जाता है कि उनके जो है वो दो मस्जिदों में जुम्मे वाले दिन चालीस बंदे जो है एक बंदे ने मार दिए, बाद में वो छुड़ मतलब छूट भी गया, उससे उसकी कोई कार्रवाई नहीं हुई। तो वेल आपकी हेट स्पीच बहुत ज़्यादा हो रही है। हम आए दिन देखते हैं नऊज़ुबिल्लाह जो है कुरान शरीफ जो है किसी ने जलाया है, सामने वीडियो आ रही है, ठीक है। तो इस तरह की जो हेट स्पीच है वो बहुत ज़्यादा एक एनार्की क्रिएट कर रही है हमारे माहौल में। इससे वायलेंस और सोशल कन्फ्लिक्ट पैदा हो रहे हैं, ठीक है। हमारे पास एक कोटेशन है, the internet is a double edged sword, it can be used to spread the knowledge and truth, but it can also be used to spread ignorance and hate. अच्छा, आपने सुना होगा कि एजुकेशन को तो हम स्प्रेड करते हैं, पर इग्नोरेंस कैसे स्प्रेड होती है? विंट सर्फ ने जो जिस तरह बात की है कि हम हेट को और इग्नोरेंस को प्रमोट कर रहे हैं Information Technology में, किस तरह? इग्नोरेंस इस तरह कि आप गलत चीज़ें जब मिसलीड करते हैं किसी को, तो आप उसको एजुकेट नहीं कर रहे, आप उसको इग्नोर कर, इग्नोरेंस, इग्नोरेंट बना रहे हैं, ठीक है। आप उसको इलिटरेट बना रहे हैं, इग्नोरेंट बना रहे हैं। तो एक जो ट्रूथफुल इन्फॉर्मेशन है वही असल में इन्फॉर्मेशन है, जो आपकी फेक इन्फॉर्मेशन है वो आपको इग्नोरेंट बनाती है, इलिटरेट, जाहिल बनाती है। वो होते हैं हमारे पास नेक्स्ट है टेक्नोलॉजिकल मोनोपोलीज। एक और कर्स जो है, एक पोटेंशियल कर्स हो सकता है Information Technology का, कि आजकल की जितनी बिग डेटा कंपनीज़ हैं, माइक्रोसॉफ्ट, ठीक है, उसके अलावा एलन मस्क के जितने भी इनिशिएट इनिशिएटिव्स हैं, स्पेस एक्स और इतने इस तरह की जितनी भी चीज़ें हैं, तो ये जितनी भी बिग डेटा कंपनीज़ हैं, गूगल हो गया आपके पास, ठीक है, जितनी भी हैं, तो इनके पास इंफॉर्मेशन बहुत ज़्यादा है हमारी। तो ये अब गवर्नमेंट से भी एक तरह से ना ज़्यादा इन्फ्लुएंस रखते हैं। इन कंपनीज़ की इतनी ज़्यादा वैल्यू है कि ये गवर्नमेंट को टॉपल कर सकती हैं और जो है जो मर्ज़ी चाहे दुनिया में कर सकती हैं, क्योंकि एक पावर जो है ना इनके पास कंसंट्रेट हो गई है और वेल्थ भी जो है ना वो कंसंट्रेट हो गई है कुछ हाथों में। आप देखें कि यूट्यूब का ओनर कितना कमाता होगा, ठीक है, या गूगल या ये जितने भी माइक्रोसॉफ्ट कंपनी है, आपके जो पूरी दुनिया में से आप एटी परसेंट वेल्थ कर लें, वो आपके दुनिया के टेन परसेंट बंदों के पास है। तो ये ओवरऑल जो सोशल इनजस्टिस हो रही है, तो ये इनजस्टिस हो रही है टेक्नोलॉजिकल मोनोपोलीज़ की वजह से। तो गवर्नमेंट्स को रेगुलराइज करनी चाहिए इन चीज़ों को। बहरहाल ये आपका एक बड़ा थ्रेट है आपके लिए। नेक्स्ट हमारे पास है इन्वायरमेंटल इम्पैक्ट। अच्छा, हम जितने भी इलेक्ट्रॉनिक्स चीज़ें यूज़ करते हैं उसके ज़ाहिर है कार्बन इमिशंस होते हैं, क्योंकि ये सारी चीज़ें इलेक्ट्रिसिटी पे चल रही हैं। अब इलेक्ट्रिसिटी जितनी भी प्रोड्यूस हो रही है वो हमारे पास सिक्सटी परसेंट तो पाकिस्तान में कोल पे हो रही है, तो आप कार्बन इमिशन कर रहे हैं। उसके अलावा इलेक्ट्रॉनिक वेस्ट आपका प्रोड्यूस हो रहा है, आधी चीज़ें सक्सेसफुल होती हैं, आधी नहीं होती। जो नहीं होती तो आपका इलेक्ट्रॉनिक वेस्ट बहुत ज़्यादा इकट्ठा होता है और ये कहीं पे भी डिस्पोज ऑफ नहीं किया जाता।
मूव करते हैं। अब है हमारे पास आर्ग्यूमेंट कि आजकल की जो जनरेशन है वो भले रिच है इंफॉर्मेशन में, पर वो पुअर है अटेंशन में। तो ये भी एक नेगेटिव इम्पैक्ट है आपके टेक्नोलॉजी का। इसके मैं आपको एक सिंड्रोम बताना चाहूँगा, attention deficit hyper active syndrome. ये एक बीमारी है। इस बीमारी में ये कहा जाता है कि ये बीमारी तब होती है जब आप सोशल मीडिया पे बहुत ज़्यादा स्क्रॉलिंग कर रहे हैं, ठीक है। आपने एक जो है एक शॉर्ट वीडियो देखी, आपने स्क्रॉल किया, फिर दूसरी आ गई, फिर तीसरी आ गई। अब जो एक फास्ट पेस है, एक स्पीड में आप इसको स्क्रॉल किए जा रहे हैं। पहली वीडियो थी रिलीजन पे, दूसरी थी आपकी इथनिसिटी पे, तीसरी थी आपके वायलेंस पे, चौथी फिर जो है एक हिस्टोरिकल बैकग्राउंड में आपको ले जाती है। तो इतनी जो डाइवर्सिटी है आपने एक टाइम पे देखी, तो क्या आपका दिमाग जो है वो इतनी डाइवर्सिटी को एक टाइम पे प्रोसेस कर सकता है? नहीं कर सकता। मतलब आप एक मोड से इंटर होते हैं, दूसरे में एग्जिट कर देते हैं, दूसरे से इंटर होते हैं, तीसरे में एग्जिट कर देते हैं, और ये यकदम जो है आपका एकदम से जो है इंफॉर्मेशन का पेस आप आ, अपने अंदर एब्जॉर्ब कर रहे हैं, कंज्यूम कर रहे हैं। तो इतनी कैपेसिटी हमारे दिमाग के अंदर नहीं है। वो फिर क्या करता है हमारे दिमाग के आपको प्रोसेस कर देता है, पर आपकी अटेंशन लूज़ हो जाती है। मतलब आपको इन्फॉर्मेशन गेन हो जाती है, जी रशिया में ये चल रहा है, अमेरिका में ये चल रहा है, प्री हिस्टोरिक टाइम्स में इस तरह हो रहा था। भाई आपको ये इन्फॉर्मेशन इतनी रट्टा लगाने की ज़रूरत नहीं है, ना ही आपको इतनी चीज़ें पता होने की ज़रूरत है। एक लिमिटेड अंदाज में इंसान को चीज़ें पता हो तो इनफ है उसकी ज़िंदगी गुजारने के लिए। तो उसकी ओवरऑल जो अटेंशन है वो डेफिसिट हो रहा है इस टेक्नोलॉजी की वजह से। ये था attention deficit hyper active syndrome. फिर हमारे पास है phantom vibration syndrome. Phantom vibration syndrome, इस बीमारी में ये होता है कि हमें लगता है कि हर टाइम हमारा मोबाइल जो है वो वाइब्रेट हो रहा है। मतलब आपका मोबाइल आपके साइड में पड़ा हुआ है, पर आपको ये फ़ील हो रहा है कि शायद ये मोबाइल अभी रिंग हो रहा है, अभी मैसेज आया। आप उठाते हैं, आपको लगा कि मतलब आपको पता चला कि नहीं जी कोई मैसेज नहीं आया, आपकी गलतफहमी थी। तो बार बार दिन में हम सौ दफ़ा जो है मोबाइल उठाते हैं कि शायद हमारे मतलब हमें लग रहा होता है कि हमें कॉल सुनी है या आवाज़ सुनी है। तो ये जो है हमारे एक सिंड्रोम है जिसको फैंटम वाइब्रेशन सिंड्रोम कहते हैं। कोटेशन है हमारे पास, निकोलस कार कहते हैं, our digital tools are leaving us disoriented and our attention fractured fractured. They are turning us into shallow thinkers, undermining our creativity and destroying our ability to focus. तो सही बात है, हमारी फोकस की एबिलिटी ख़त्म हो रही है, क्रिएटिविटी ख़त्म हो रही है, हमारी जो सोचने की कैपेसिटी है वो ख़त्म हो रही है, क्योंकि हर वक्त तो हम कैलकुलेटर खोल के बैठ जाते हैं और हर टाइम पे हम जो है टेक्नोलॉजी पे बहुत ज़्यादा रिलाई कर रहे हैं एक्चुअली में, ठीक है। नेक्स्ट हमारे पास एक और कोटेशन है, टोनी रॉबिन्स कहते हैं we are drowning in information and starving for wisdom. ठीक है, हमारे पास इंफॉर्मेशन जो है हम उसमें डूब रहे हैं, पर हमारे पास जो है विजडम की बहुत ज़्यादा कमी है।
देन हमारे पास है हेल्थ रिस्क। हेल्थ रिस्क इस तरह के आप टेक्नोलॉजी यूज़ कर रहे हैं, आपके गर्दन में पेन हो रहा है, कंसिस्टेंटली आप एक स्क्रीन को देख रहे हैं एक, एक अनयूजुअल से पोजीशन में, ठीक है, आपके आंखों को इफेक्ट हो रहा है, आपके बैक पेन हो रहा है, इसी तरह से ये कार्पल टनल सिंड्रोम भी है, ये भी सर्च आउट कर लें, ठीक है। तो हेल्थ जो है वो हैजार्ड्स बहुत ज़्यादा हैं। आप जब भी मूवी देखते हैं तीन घंटे आपको पानी पीना भूल जाता है, ठीक है, तो एक स्टारवेशन होती है फूड की वजह से, बिंजिंग होती है आपकी। तो ये सारे हेल्थ हैजार्ड्स हैं जो आपके टेक्नोलॉजी की वजह से हो रहे हैं। नेक्स्ट हमारे पास है कल्चरल होमोजेनाइजेशन। हमारी जो कल्चरल डाइवर्सिटी थी वो दुनिया में ख़त्म होती जा रही है। क्यों ख़त्म हो रही है? क्योंकि पूरी दुनिया इस वक्त सेम इंफॉर्मेशन देख रही है, सेम आपके एक ही चीज़ को एक्सेस कर रही है और हॉलीवुड ही सारी देख रहे हैं, ठीक है। तो ओवरऑल आपके अपने कल्चर्स ख़त्म हो रहे हैं। हम जो है इंस्पिरेशन अब अपने ओल्ड जनरेशन से नहीं ले रहे, बल बल्कि हम जो है ऑनलाइन किसी को भी देखते हैं और वही चीज़ें कॉपी करते हैं। तो ओवरऑल पूरी दुनिया में एक ही तरह का कल्चर प्रमोट हो रहा है। इससे क्या होगा कि आपके कल्चरल जो डाइवर्सिटी है वो ख़त्म होगी, ठीक है, आपके लोकल ट्रेडिशन और प्रैक्टिसेस हमेशा के लिए ख़त्म हो जाएंगे। और इससे अगर इकोनॉमी की बात की जाए तो इकोनॉमी भी बहुत ज़्यादा फ्रैक्चर होगी, क्योंकि आपके जितने भी कल्चरल डाइवर्सिटी होती है उससे इकोनॉमी प्रोड्यूस होती है। आप अपने कल्चर को प्रमोट करते हैं तो आपके उस तरह के कपड़े, ठीक है, आपके अपने कपड़े प्रमोट होते हैं, उससे आपको इकोनॉमी में फ़ायदा होता है। आपकी अपनी जो है एक सेट ऑफ स्टाइल जो है वो प्रमोट होता है। तो, तो ये सारी चीज़ें जो हैं आपकी ख़राब हो रही हैं Information Technology की वजह से। देन हमारे पास है फोर्टीन्थ नंबर पे इम्पैक्ट कि प्राइवेसी इंक्रोचमेंट हो रही है। कंटिन्यूसली आपकी चीज़ें जो है वो एक एनालाइज सॉरी सर्विलेंस हो रही है आपके ऊपर कि आपकी चीज़ें जो है वो कंटिन्यूसली देखी जा रही हैं, मतलब आपकी प्राइवेसी जो है वो अब नहीं रही। आप बिग डेटा कंपनीज़ के पास आपकी सारी डिटेल्स मौजूद हैं कि आपके इंटरेस्ट क्या हैं, आपके जो है टेस्ट क्या हैं, आपके किस चीज़ हॉबीज़ क्या हैं, इस तरह की सारी चीज़ें। तो हमारे पास एक किताब है the age of surveillance capitalism, the fight for human future at the new frontier of power. ये सोशना सोशना ज़ुबॉफ ने लिखा है बुक, और इसने जो है यही बात की है कि हमारे जो पर्सनल डेटा की वजह से हमारे जो बिहेवियर हैं वो मैनिपुलेट की जाते हैं, हमारे जो चॉइसेस हैं उनको इन्फ्लुएंस किया जाता है और हमारी जो प्राइवेसी है वो डिस्टर्ब की जाती है। जो बिग डेटा कंपनीज़ हैं आपके सारा डेटा जो है उसके ज़रिए आपके एड्स प्रमोट होते हैं, उसी के ज़रिए आपको जो है एक सर्च हिस्ट्री सर्च दी जाती है। अगर मैं गूगल पे सर्च करूँगा तो कोई भी चीज़ तो एक सर्च मतलब डिफरेंट चीज़ें आएंगी, अगर आप सर्च करेंगे तो डिफरेंट चीज़ें आएंगी। यूट्यूब पे मैं सर्च करता हूँ तो आप डिफरेंट चीज़ें आएंगी, आप सर्च करते हैं तो डिफरेंट चीज़ें आएंगी। वो क्यों? क्योंकि यूट्यूब और गूगल इस तरह के एल्गोरिथम पे डिज़ाइन हुए हुए हैं कि हमारी जो हिस्ट्री होती है सर्च हिस्ट्री, उसी के बेस पे आगे वो सर्च दिखाते हैं।
तो ओवरऑल हमारे बिहेवियर को इन्फ्लुएंस किए जा रहे हैं, हमें न्यूट्रल चीज़ें नहीं दिखाई जा रही, हमें बायास चीज़ें दिखाई जा रही हैं, हमें अपने इंटरेस्ट की चीज़ें दिखाई जा रही हैं और यही इंटरेस्ट बाद में हमें एक्सप्लॉइट करते हैं। नेगेटिव इम्पैक्ट्स देखे थे Information Technology के, अब हम पॉजिटिव इम्पैक्ट्स देखते हैं। शुरू करने से पहले मैं आपको यहाँ पे एक फैक्ट इस्टेब्लिश करना चाहूँगा कि आप किसी भी फील्ड में देखेंगे तो Information Technology का फ़ायदा होगा। जब आप पेपर में लिख रहे हैं तो आपने सारे जो सेक्टर्स हैं वो आपने ध्यान में रखने हैं कि एग्रीकल्चर सेक्टर में आपके Information Technology का क्या फ़ायदा है, इकोनॉमिक सेक्टर में, पॉलिटिकल एरिना में, आपका सोशल एरिना में, आपके पास कल्चरल एरिना में, इन्वायरमेंटल में, इस तरह से आपने एक ओवरऑल जो है बड़े जो है डायमेंशंस आपने ग्रिप करने हैं, फिर आपको एक एक में एक दो पॉइंट्स मिल जाएंगे। स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हमारी हेल्थ केयर इम्प्रूव हो रही है। अच्छा, आपके जितने भी नेगेटिव इम्पैक्ट थे उन्हीं नेगेटिव इम्पैक्ट मतलब दो नज़रिए हैं कि वही सारे जो नेगेटिव इम्पैक्ट हैं वही एज ए पॉजिटिव भी हैं, ठीक है। तो हमने देखा था कि हमारे हेल्थ को नुकसान हो रहा है, किस तरह आंखें ख़राब हो रही हैं, बैक पेन हो रहा है और इस तरह की सारी चीज़ें। पर ओवरऑल हम अब देखते हैं कि हेल्थ केयर का फ़ायदा भी है Information Technology से। हमारे पास है electronic health records. E H R G होते हैं कि आप एक डेटा को ऑर्गेनाइज़ करते हैं, आप एक पेशेंट की पूरी हिस्ट्री लिखते हैं उसमें। सपोज़ करें डायबिटिक पेशेंट है, अब डायबिटीज़ जो है पूरी लाइफ लॉन्ग चलती है आपकी, तो आज क्या हुआ आपने एक इंटर कर दिया उसमें, फिर जो है पाँच दिन बाद क्या हुआ, हफ्ते बाद क्या हुआ। तो जब आप इसको डेटा को कंपाइल करते हैं दो साल में तो आपको पता चल जाता है कि ये मैंने मेडिसिन जितनी दफ़ा भी ली है तो इतनी दफ़ा हमें मुझे इस तरह बुखार हुआ है या इस तरह चीज़ें हुई हैं। तो एक जो मेडिकल रिकॉर्ड आपका कायम होता है और इससे जो है मेडिकल एरर्स कम होते हैं, रिस्क कम होता है। इस तरह के एपरेटस आ गए हैं आपके पास कि आप डेटा रिकॉर्ड करते हैं सारा अपना और बाद में आपको उस तरह से एक आपके आपके मुताबिक जो है चीज़ आपको मेडिसिन मिलती है। फिर है हमारे पास टेली मेडिसिन। रूरल एरिया से में इस वक्त भी चलें हॉस्पिटल्स नहीं होंगे, पर रूरल एरिया में अगर के अगर के नेटवर्क है और इंटरनेट आ गया है तो उसके ज़रिए आप टेली मेडिसिन ले सकते हैं। ऑनलाइन डॉक्टर्स बहुत ज़्यादा आ गए हैं जो ऑनलाइन आपके कॉल के साथ कंसल्टेशन करते हैं, आपकी सारी चीज़ें सुन के आपको मेडिसिन बता देते हैं। या आपकी एप्लीकेशन बहुत ज़्यादा हैं जहाँ पे आप अपनी बीमारियाँ लिखें, सारी चीज़ें लिखें, तो आपको एक मेडिसिन दे देते हैं। तो टेली मेडिसिन। नंबर तीसरा हमारा फ़ायदा है हेल्थ केयर का, मोबाइल हेल्थ केयर एप्लीकेशन हमारे पास आ गई हैं, एम हेल्थ एप्लीकेशन इनको कहते हैं।
आपने देखा होगा सैमसंग हेल, हेल्थ जो एप्लीकेशन है उसमें आपको आ, हर दो घंटे बाद आप सेट कर दें, आपको पानी पिलाना याद कराती है, आपको मेडिसिन लेना याद कराती है, ठीक है, आपको एजुकेट करती है कि ये चीज़ें करनी है हेल्थ वाइज और आपको ये चीज़ें नहीं करनी, और आपको रिसोर्सेज प्रोवाइड करती है कि एक डाइटिशियन की जितनी भी नॉलेज होती है, ठीक है। तो इस हवाले से हम देखते हैं तो Information Technology एक ease of access access to information produce करती है, जिस वजह से हमारे हेल्थ केयर फ़ायदा होता है। नेक्स्ट है हमारे पास इम्प्रूव्ड डिज़ास्टर रिस्पॉन्स। जब भी हमारे पास नेचुरल डिज़ास्टर्स आते हैं, हरिकेन, सुनामी, आपके पास अर्थक्वेक, वोल्केनो एरप्शन, जितने भी हैं, तो इसमें Information Technology हमें क्या हेल्प आउट करती है कि जी आपके पास सैटेलाइट्स हैं, आपके पास रिमोट सेंसिंग है, आपके पास ड्रोन्स हैं, जहाँ पे आप नहीं जा सकते वहाँ की सैटेलाइट इमेज आपके कैप्चर करके देखते हैं, या आपको वेदर मॉनिटरिंग हेल्थ सैटेलाइट की वजह से आपकी इंप्रूव हो गई है, जिसमें आप बता सकते हैं कि कल या परसों जो है इस तरह से सुनामी आएगी, टोर्नेडो आएगा, इस तरह से ये चीज़ें होंगी, ठीक है। तो उसकी आप वेलोसिटी, आपकी उसकी डेप्थ, आप उसकी इंटेंसिटी मेजर करके आप उस तरह से आप इफ़ेक्टिव जो आपके स्टेप्स हैं वो उठा सकते हैं। तो डिज़ास्टर रिस्पॉन्स आपका बेहतर हो गया है, रिलीफ एफर्ट आपके कम्युनिकेशन की वजह से बेहतर हो गए हैं। नेक्स्ट हमारे पास है जियोग्राफिक इंफॉर्मेशन सिस्टम। इस वजह से ये एक सिस्टम है जिसमें आप डेटा कलेक्ट करते हैं रियल टाइम हर वक्त कि इस वक्त जो है वो डिज़ास्टर किस तरह का सिवियरिटी आई है, कितने पीपल जो हैं अफेक्ट हुए हैं और अवेलेबिलिटी क्या है रिसोर्सेज की। तो जी I S से भी काफ़ी आपको डिज़ास्टर मैनेजमेंट में हेल्प आउट होती है। फिर जिस तरह की मैंने बताया आपको कि रिमोट सेंसिंग और मॉनिटरिंग के ज़रिए आपको उस जगह की एक्सेस मिल जाती है जहाँ पे आप नहीं जा सकते, इंसान नहीं जा सकता। मिड ओशंस पे आप देख सकते हैं कि एक सुनामी कहीं दूर से एक जनरेट हुई है, उसकी इंटेंसिटी ये है, तो वो इस कोस्टल एरिया पे पहुंचने में दो दिन लगाएगी या इसके पहुंचते पहुंचते ये डिग्रीज इतनी हो जाएगी। पर इस तरह की चीज़ें हो रही हैं और आप जो है डिज़ास्टर मैनेजमेंट आपकी बेहतर हो रही है। एग्रीकल्चर आपका बेहतर हो रहा है। किस तरह बेहतर हो रहा है कि आपके पास मोबाइल एप्लीकेशन हैं जहाँ पे आपको किसानों को बहुत ज़्यादा इंफॉर्मेशन मिल रही है कि इस तरह के पेस्टिसाइड यूज़ करने हैं, इस तरह की चीज़ें यूज़ करनी है या ये चीज़ें नहीं करनी, ये चीज़ें करनी है। फिर आपके पास ऑनलाइन मार्केट प्लेसेस हैं, आप ओवरऑल डिस्कवर कर रहे हैं लोग नए, जहाँ पे आप लोगों को बेच सकते हैं चीज़ें। अच्छा, वेदर वेदर कंडीशंस आपको पता चल रहे हैं, आपको क्रॉप डिजीज़ पता चल रही हैं, जिससे आप जो है उस तरह का एग्रीकल्चर फार्मिंग से अब नुकसान नहीं होता पहले जिस तरह होता था। अचानक से बारिश हो गई, आपका आधा फसल जो है वो ख़राब हो गया। अब आपको पहले ही पता चल गया तो आप उस तरह से कोई भी स्टेप उठा सकते हैं, जिस तरह कवर कर देते हैं पूरे क्रॉप्स को आप उससे किसी प्लास्टिक से, ठीक है। तो ये एक फ़ायदा है एग्रीकल्चर को Information Technology से। नेक्स्ट है हमारे पास पब्लिक सेफ्टी इम्प्रूव होती है आपकी Information Technology से।
किस तरह कि आपकी जितनी भी लॉ इन्फॉर्समेंट एजेंसीज़ हैं उनके पास आपके पास बेहतर टूल्स आ गए हैं, जिस तरह पुलिस के पास बेहतर टूल्स आ गए हैं जिससे वो क्रिमिनल्स को अच्छी तरह से डिटेक्ट कर सकते हैं, रिकग्नाइज़ कर सकते हैं। फेशियल रिकग्निशन है आपके पास, फिंगरप्रिंट्स हैं आपके पास, लाइसेंस प्लेट्स हैं, तो ओवरऑल आपने सस्पेक्ट्स को पकड़ने में आपको आसानी होती है, थ्रेट्स जो है वो मिनिमाइज़ होते हैं और आपकी जो लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज़ हैं वो आपको इस तरह से ऑपरेट कर रही हैं। तो पब्लिक सेफ्टी आपकी बहुत अच्छी हो गई है Information Technology से। नेक्स्ट है हमारे पास इन्वायरमेंटल मैनेजमेंट आपकी अच्छी होती है। किस तरह कि इन्वायरमेंटल जितनी भी प्रॉब्लम्स हैं उनको मिटिगेट करने के लिए आप न्यू सोर्सेज ढूंढ सकते हैं इस टेक्नोलॉजी के थ्रू, आप इसको कंटिन्यूसली मॉनिटर कर सकते हैं। फिर आपके पास बहुत ज़्यादा सेंसर्स वेराइटी आपके पास अवेलेबल है जिससे आप एयर की, वाटर क्वालिटी की इंडेक्स मेजर कर सकते हैं। फिर आपके पास ड्रोन्स हैं जिससे आप मैपिंग कर सकते हैं, इकोसिस्टम बना सकते हैं, जज कर सकते हैं उनको, ठीक है, और पोटेंशियल थ्रेट्स को आप जो है मिनिमाइज़ भी कर सकते हैं और विजुअलाइज भी कर सकते हैं। तो ओवरऑल इन्वायरमेंटल मैनेजमेंट में आपको बहुत ज़्यादा IT जो है वो हेल्प आउट कर रही है। नेक्स्ट हमारे पास सिक्स नंबर पे है इम्प्रूव डाइवर्सिटी एंड इंक्लूजन। तो हमने नेगेटिव इम्पैक्ट्स में देखा था कि हमारी डाइवर्सिटी ख़त्म हो रही है, और क्योंकि आपकी होमोजेनाइजेशन होती होती है, आपके सारे जो बंदे हैं पूरी दुनिया के इस वक्त वो सेम कंटेंट को कंज्यूम कर रहे हैं, तो आप जो है ओवरऑल होमोजेनाइज हो रहे हैं। पर यहाँ पे हम देखते हैं कि डाइवर्सिटी इम्प्रूव हो रही है। किस तरह इम्प्रूव हो रही है कि आपके डिफरेंट बंदों के लिए डिफरेंट चीज़ें की जा रही हैं, इथनिसिटीज़ के लिए, डिफरेंट लैंग्वेजेस के लिए एक लैंग्वेज ट्रांसलेशंस आ रही हैं, एक एक्सेसिबिलिटी के मैकेनिज़्म आ रहे हैं आपके पास, जिससे आप अपनी जो कल्चर है, अपना जो अपना एक लोकल कल्चर है उसको प्रमोट कर सकते हैं। अच्छा, जिसमें आपके लैंग्वेज बैरियर्स ख़त्म हो रहे हैं, उसके बाद आपके आ, आपको इंफॉर्मेशन की एक्सेस हो रही है जिसके ज़रिए आप अपनी या अपने खुद इंफॉर्मेशन प्रोड्यूस भी कर सकते हैं अपने कल्चर के मुतालिक, तो आप प्रमोट कर सकते हैं। इंटरनेट एक जो है ओपन पेज है, आप जिस तरह आप यूटिलाइज़ करें कर सकते हैं। देन हमारे पास है convenience due to ease of connectivity. Convenience है हमारे पास बहुत ज़्यादा क्योंकि हम आपस में कनेक्ट हो चुके हैं। पहले अटलांटिक ओशन से, मतलब यूके से आप यूके यूके से यूएस में इंफॉर्मेशन देखें तो वो पाँच महीने में ट्रैवल करती थी, पर आजकल नैनो सेकंड्स में ट्रैवल कर रही है। इसीलिए IT को फुल फॉर्म में आईसीटी कहा जाता है, information and communication technology. <clears throat> Okay, उसके बाद है हमारे पास इमरजेंसी, हम कांटेक्ट कर सकते हैं इजीली, ठीक है, पुलिस और एम्बुलेंस हम बुला सकते हैं। तो हमारे पास बहुत ज़्यादा कन्वीनियंस है क्योंकि हम कनेक्ट हैं आपस में टेक्नोलॉजी की वजह से।
देन हमारे पास है rising social awareness among masses. तो सोशल अवेयरनेस हमारे अंदर बहुत ज़्यादा आ रही है, जिस वजह से आप जेंडर डिस्पैरिटी ख़त्म कर सकते हैं, इलिटरेसी ख़त्म कर सकते हैं, डेमोक्रेसी ला सकते हैं, आप जो है ओवरऑल काफ़ी चीज़ें कर सकते हैं सोशल अवेयरनेस से। तो यहाँ पे मैंने एक पेंडेमिक की एग्जांपल दी है कि पिछले जो पेंडेमिक्स थे उन्होंने बहुत ज़्यादा एक डेथ टोल दी थी, मतलब बहुत ज़्यादा उनकी वजह से एक ह्यूमन लाइफ गई थी। पर इस अब जो आपकी कोविड नाइन्टीन होती है तो इसमें सिर्फ आठ मिलियन बंदे जो है वो टोटल डेथ होती है, क्योंकि आपने काफ़ी ज़्यादा इन्फॉर्मेशन एक्सेस होने वजह होने की वजह से आपको जल्दी पता चल गया कि आपके नेबरिंग कंट्री में आ गया है, तो आप आपकी कंट्री को इस तरह के स्टेप्स उठाने चाहिए। तो आपने बॉर्डर्स क्लोज कर दिए या जो भी स्टेप्स उठाए, आपने मेडिसिन पहले ही प्रोक्योर कर ली, तो सारी चीज़ें एक एक्सेस हो गई। स्पेनिश फ्लू के टाइम पे ट्वेंटी सेंचुरी में फिफ्टी मिलियन जो है बंदे जो है डेथ हुई थी, पर कोविड नाइन्टीन जो ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी में आई है तो एट मिलियन बंदों की सिर्फ जान गई। तो सोशल अवेयरनेस की वजह से काफ़ी ज़्यादा आपको फ़ायदा होता है, किसी भी तरह का फ़ायदा लिख सकते हैं उसमें। फिर हमारे पास इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन 4.0 आया है आपके पास IT की वजह से। अगर हम फर्स्ट रेवोल्यूशन की बात करें तो मैकेनिकल जो मशीन्स थी उनसे आपकी इंडस्ट्री बनती थी, चलते चलते इलेक्ट्रोमैकेनिकल आ गया आपके पास, इलेक्ट्रिक इलेक्ट्रिसिटी भी आ गई, ठीक है, तो सेकंड रेवोल्यूशन आ गया। सेकंड रेवोल्यूशन के बाद आपके पास माइक्रो प्रोसेसर्स और चिप्स आ गई, जिससे और ज़्यादा कम्पैक्ट हो गया सिस्टम, और ज़्यादा प्रिसाइज हो गया। तो इलेक्ट्रॉनिक्स जो है वो आपका थर्ड रेवोल्यूशन लेके आई। अब आपका चौथा रेवोल्यूशन जो है आपका ऑटोमेशन लेके आई है, या आप Artificial Intelligence कह सकते हैं, Information Technology कह सकते हैं, जो आपकी स्मार्ट मशीन्स हैं, प्रोग्राम्ड होती हैं और ख़ुद से काम करती हैं, एक ह्यूमन इन्वॉल्वमेंट कम से कम चाहिए होती है। उसके बाद गवर्नेंस जो है बहुत ज़्यादा एफिशिएंट हो गई है। नेक्स्ट हमारे पास ये है एक IT का फ़ायदा। ई गवर्नेंस ओवरऑल आ गई है, ऑनलाइन आप सिटीज़न पोर्टल पे कंप्लेन कर सकते हैं, रिमोट मॉनिटरिंग कर सकते हैं, आप अपनी अकाउंटेबिलिटी को इम्प्रूव कर सकते हैं, ठीक है, और राइट टू इन्फॉर्मेशन के ज़रिए आपके और भी फ़ायदे हो सकते हैं। तो आजकल आप देखें हमारा टैक्स जो है वो ऑनलाइन एप्लीकेशन के थ्रू फाइल होता है, रास्त रास्त आईडी वगैरह, तो इस तरह के काफ़ी सारे फ़ायदे हैं। ई गवर्नेंस बहुत ज़्यादा आपकी इम्प्लीमेंट हो चुकी है ऑलरेडी। फिर है हमारे पास knowledge based economy. Knowledge based economy ये है कि इंडस्ट्री में जितनी आपकी इकोनॉमी प्रोड्यूस होती है वो आपकी नॉलेज से होती है, आपकी इंफॉर्मेशन से होती है।
आप ज़्यादा प्रोडक्टिव टेक्नोलॉजी प्रोड्यूस कर सकते हैं अगर आपके पास उस त-, उस चीज़ के बारे में ज़्यादा इन्फॉर्मेशन है। सपोज़ करें आप कोई भी एक मेडिसिन बना रहे हैं, ठीक है, तो मेडिसिन आपने अगर बहुत ज़्यादा लोगों पे, अ, टेस्ट किए हैं, आपने डेटा को कंपाइल किया है, आपने इन्फॉर्मेशन जो है एक रखी है कि इन लोगों पे काम करती है, इन लोगों पे नहीं, तो उस तरह से आपकी टेक्नोलॉजी ज़्यादा, अ, सॉरी, अ, आपकी जो प्रोडक्ट हैं वो ज़्यादा सेल आउट होंगी। तो ओवरऑल इकोनॉमी जो है वो एक नॉलेज बेस्ड इकोनॉमी हो गई है, जिसमें आपकी इंफॉर्मेशन जो है इकोनॉमी का ज़रिया बन रही है। हमारे पास एक बुक है, बुक का नाम है the master switch, the rise and fall of information empires. ये टिम वू ने लिखी है। टिम वू ने ओवरऑल इंफॉर्मेशन इंडस्ट्री को बहुत ज़्या-, ज़्यादा एनालाइज किया है, जिनमें उन्होंने टेलीग्राफ से लेके इंटरनेट तक को, अ, जो है एनालाइज करने के बाद ये आर्ग्यू किया है कि फ्लो ऑफ इंफॉर्मेशन जो है हमारे इनोवेशन और प्रोग्रेस का सबब बन रही है आजकल के ज़माने में। नेक्स्ट है हमारे पास Environmental Sustainability. एनवायरनमेंट को, अ, सस्टेनेबल हमारे हम बना सकते हैं IT की मदद से। किस तरह सस्टेनेबल बना सकते हैं कि Information Technology की वजह से हमारा ट्रैवल कम हो गया, हम, आ, दूर बैठे जो है लोगों से कम्युनिकेट कर रहे हैं, तो हमें ट्रैवलिंग की ज़रूरत नहीं पड़ रही, तो फ्यूल कॉस्ट, सॉरी फ्यूल हमारा बच रहा है, जिससे कार्बन इमिशंस कम हो रही हैं, ठीक है। फर्स्ट ये रीज़न हो गया। दूसरा, आपका पेपर ख़त्म हो रहा है, आपके जितने भी एग्जाम्स हैं आप ऑनलाइन हो रहे हैं, ठीक है, एजुकेशन आपकी टोटली ऑनलाइन हो रही है। पेपर ख़त्म होने से आप, अ, डिफॉरेस्टेशन कम से कम करेंगे, पेड़ कम से कम काटेंगे, तो पेड़ जब कम काटेंगे तो कार्बन इमिशंस ओवरऑल ज़्यादा एब्जॉर्ब होंगी। तो इन्वायरमेंटल जो है सस्टेनेबिलिटी बढ़ रही है आपके Information Technology से। और दूसरी तरफ आप देखें कि आप कंटिन्यूसली एनालाइज कर सकते हैं वाटर और एयर क्वालिटी को, उस तरह से आप डील भी कर सकते हैं। फिर हमारे पास है स्पेस एक्सप्लोरेशन प्रोग्राम, हमारे पास, अ, बहुत ज़्यादा मोमेंटम में आ रहे हैं। ये सिर्फ और सिर्फ पॉसिबल हो रहा है इंफॉर्मेशन कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी से। ये एक बुक है हमारे पास, the future of humanity, terraforming Mars, interstellar travel, immortality and, and our destiny beyond the earth. ये मिचियो काकू ने लिखी है। ये कहते हैं कि हम कॉलोनाइज़ कर सकते हैं दूसरे प्लैनेट्स को। अब हम इंसान जो है इतना पावरफुल हो सकता है, हो गया है कि अपने कंट्रीज़ तो कॉलोनाइज़ कर रहा है, पर ह्यूमन रेस को एक दूसरे प्लेटफॉर्म पे भी लेके जा सकते हैं। Then हमारे पास है, अ, फोर्टीन्थ नंबर पे फ़ायदा Information Technology का एजुकेशन। एजुकेशन आपके वर्चुअल एजुकेशन आ गई है, अ, आपके वर्चुअल एजुकेशन से बहुत ज़्यादा ईज़ हो गई आपके पास, ठीक है। आप, अ, कितनी भी स्पीड से पेस से पढ़ सकते हैं, ठीक है। फिर आप डिसेबिलिटी के लिए बहुत ज़्यादा अच्छी चीज़ है, घर बैठे जो है वो बंदे पढ़ सकते हैं, अब वो एक्सक्लूड नहीं किए जाते एजुकेशन से, इंक्लूड हो गए हैं। फिर आपके पास एफिशिएंट है, कॉस्ट कम लग रही है आपकी, ठीक है, ट्रैवलिंग टाइम कम हो रहा है, तो एजुकेशन ओवरऑल हमारी इम्प्रूव हो गई है वर्चुअल एजुकेशन से। ईज एक्सेस है आपके पास फ्री इंफॉर्मेशन की यूट्यूब के ज़रिए, जिस तरह आप अभी पढ़ रहे हैं, तो ओवरऑल एजुकेशन का फ़ायदा हो रहा है। मूव करते हैं आगे। अच्छा, ये हमारे पास फोर्टीन जो है हमने बेनिफिट्स देख लिए हैं। अब जो हमने ओवरऑल पीछे जो है इम्पैक्ट्स देखे थे, नेगेटिव इम्पैक्ट्स, उनके लिए रिकमेंडेशंस आप उन्हीं को रिवर्ट करते हो, रिकमेंडेशन बन जाएगी। वैसे मैं यहाँ पे एक दो ऐड कर देता हूँ जो उसमें नहीं है। आपकी जो स्पिरिचुअलिटी है आपने उस पर बहुत ज़्यादा जो है ध्यान देना है। आपने इस तरह नहीं करना कि एक मटेरियलिज्म चल रहा है तो आपने स्पिरिचुअलिटी बिल्कुल छोड़ दी, आपने अपने कंशंस को ग्रो करना, डेवलप करना छोड़ दिया। आप पोएट्री में बिलीव रखें अभी भी, आप जो है ओल्ड वर्जन्स, ओल्ड जो चीज़ें हैं, आपका ट्रेडिशंस, कल्चर्स, उसको ना छोड़ें टेक्नोलॉजी की वजह से। तो एक ये रिकमेंडेशन है। दूसरी रिकमेंडेशन है कि अवेयरनेस कैंपेन चलाएं कि इंटरनेट जो है एक डबल एज स्वॉर्ड है, फ़ायदे भी हैं नुकसान भी हैं, तो एक पॉजिटिव यूटिलाइजेशन हो इंटरनेट की और हम इसको इंसानियत के लिए एक बेहतर बनाएं। यहाँ पे हमारा लेक्चर आज का ख़त्म होता है। हमने Information Technology को बहुत अच्छे से देखा, उसके कितने भी जितने नेगेटिव इम्पैक्ट्स हैं और पॉजिटिव इम्पैक्ट्स हैं हमने सारे देखे हैं। एक बहुत ज़्यादा हमने डिटेल में टॉपिक कवर किया है। नेक्स्ट वीडियो में हम नेक्स्ट टॉपिक के साथ।